जो आज का हमारा टॉपिक है वह है black body radiations and photo electric effect. ये जो दोनों फिनोमिना हैं ये लिमिटेशन है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी की, जो कि ये कहती है कि किसी भी सोर्स से अगर लाइट निकलती है वो निकलती है in the form of wave. ये दोनों फिनोमिना एक्सप्लेन किए जा सकते हैं। कब किए जा सकते हैं? यदि ये मान के चला जाए कि जो रेडिएशंस हैं वेव करेक्टर तो है ही उनके पास, साथ में कौन सा करेक्टर है? पार्टिकल करेक्टर है। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं black body radiations की। अभी क्या, what is black body? Black body क्या है? Black body एक सब्सटेंस है जिस पर अगर हम किसी भी वेवलेंथ की लाइट डालें, कोई भी कलर की लाइट, लाल, नारंगी, पीली, हरी, आसमानी, नीली, बैंगनी, कोई सी भी कलर की लाइट डालें तो ये क्या कर ले, उसको एब्जॉर्ब कर ले। तो ये परफेक्ट एब्जॉर्बर होगा, सोखने वाला, ठीक है। या फिर और क्या कह सकते हैं हम, किसी बॉडी को अगर हम गर्म करें, हीट करें, हीट करने के बाद अगर ये कई फ्रीक्वेंसीज़ की, कई वेवलेंथ्स की, अलग-अलग कलर्स की लाइट अगर क्या करे, इमिट करे, तो हम इसे कहेंगे it is black body. It is perfect emitter of radiations. Perfect emitter कौन सा होगा? जो एक से ज़्यादा तरह की रेडिएशंस को क्या करे, इमिट करे। और जो रेडिएशंस इमिट कर रहे हैं इन्हीं को हम बोलेंगे, क्या बोलेंगे, black body radiations, ठीक है। इसका एग्जाम्पल अगर हम लें तो एक एग्जाम्पल आपके सामने है हमारा सन। सन क्या करता है, एक से ज़्यादा तरह की वेवलेंथ वाली लाइट इमिट करता है, जो कि विबग्योर, ठीक है, इससे एक्सप्लेन होती है कि कौन-कौन से कलर की लाइट है। उसी तरह से कार्बन ब्लैक, ये सन तो है तुम आपका परफेक्ट इमीटर, इमिट करने वाला, और जो कार्बन ब्लैक है ये परफेक्ट एब्जॉर्बर है। एब्जॉर्बर का मतलब इस पे आप चाहे किसी भी वेवलेंथ की कोई भी कलर की अगर लाइट डालोगे तो ये क्या कर लेगा, उस लाइट को एब्जॉर्ब कर लेगा, सोख लेगा, ठीक है। तो ये थी आपकी black body and black body radiations. अब हम बात करते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी क्यों नहीं एक्सप्लेन कर पाई इस फिनोमिना को। देखिए, अकॉर्डिंग टू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी किसी भी सोर्स से जो लाइट निकलती है वो निकलती है in the form of wave, okay. तो जब टेम्परेचर को इंक्रीज किया जाता है, मान लीजिए ये टेम्परेचर टी वन पे है और अब मैंने एक और टेम्परेचर ले लिया, वो ले लिया टी टू, और टी टू ये ज़्यादा है किससे, टी वन से। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी कहती है अगर मैं टेम्परेचर बढ़ाता हूँ किसी भी बॉडी का तो उसमें से जो रेडिएशंस इमिट होंगी उनका एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा यदि मैं टेम्परेचर को बढ़ाता हूँ। ये देखिए, हमने डेफिनेशन करी थी लास्ट टाइम एम्पलीट्यूड किसको कहते हैं, ठीक है। ये देखिए वही वेव है, यहाँ से थोड़ा डायग्राम में दिक्कत है, तो ये देखिए वेव्स वही है, क्या बढ़ा केवल एम्पलीट्यूड, ठीक है। वेवलेंथ वही रहेगी, वेवलेंथ में कोई चेंज नहीं आएगा। Distance between two consecutive crest या टू कंसेक्यूटिव ट्रफ, ये पहले वाले की वेवलेंथ, ठीक है, जिसका एम्पलीट्यूड कम है और जिसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा है, इसकी वेवलेंथ कैसी रहेगी, सेम रहेगी। अगर वेवलेंथ सेम रहेगी तो इसका मतलब कलर भी कैसा रहेगा, सेम रहेगा, क्योंकि एक स्पेसिफिक रेडिएशन जिसका एक स्पेसिफिक कलर है वो डिपेंड करता है केवल वेवलेंथ पे। अगर वेवलेंथ सेम है तो कलर में कोई चेंज नहीं आएगा। ये कहती है आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी कि अगर हम टेम्परेचर को बढ़ा भी देना तो कलर में कोई चेंज नहीं आएगा, केवल उसकी इंटेंसिटी बढ़ जाएगी, जो रेडिएशन है उसकी केवल एनर्जी बढ़ जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूँ आयरन की, आयरन आप सभी ने देखा है, आयरन को अगर मैं हीट करता हूँ तो इसका कलर चेंज होता है, ठीक है। सबसे पहले रेड होता है, ठीक है, रेड के बाद और हीट करोगे तो येलो हो जाएगा, और हीट करोगे तो वाइट भी हो जाएगा, और अगर बहुत ज़्यादा हीट करोगे तो इसका कलर कैसा हो जाता है, वायलेट। तो देखिए बॉडी को मैं हीट कर रहा हूँ, रेडिएशंस निकल रही है, लेकिन देखो अलग-अलग टेम्परेचर पे अलग-अलग रेडिएशन निकल रही है। ये टी वन है, ये टी टू है, ये थ्री है, ये टी थ्री है, ये टी फोर है, टी फोर सबसे ज़्यादा है, ठीक है। देखो हर टेम्परेचर पे लाइट कैसी निकल रही है, अलग-अलग। टी वन पे रेड लाइट, इसका मतलब इसकी वेवलेंथ अलग होगी, येलो की अलग होगी, वाइट की अलग होगी और वायलेट की अलग होगी। तो यहाँ पर तो ये बात कही जा रही है कि टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो वेवलेंथ में भी क्या आ जाएगा, चेंज आ जाएगा, ठीक है, कलर भी चेंज हो जाएगा। ये कब प्रूव हो सकता है, जब हम ये मान के चलें कि रेडिएशंस पे कैसा करेक्टर होगा, पार्टिकल करेक्टर होगा, ठीक है। तो ये लिमिटेशन है इसकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी की, जो कि ये कहती है कि कलर में कोई चेंज नहीं आना चाहिए। लेकिन हमने आयरन को देखा, आयरन को जब हम टेम्परेचर में गर्म कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं टेम्परेचर, तो टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ उसमें जो अलग-अलग तरह की लाइट्स इमिट हो रही है उनके कलर भी कैसे हैं, बिल्कुल अलग-अलग हैं, ठीक है।